उसके पहले Gaurav Bhatia, जनता के भरोसे पे अगर सीएम लर्निंग लाइसेंस लेके चले 5 साल, तो फिर भी आप ये उम्मीद करेंगे कि जनता दोबारा गाड़ी चलाने का मौका दे देगी?
रोहित जी, एक मुझे विनती करनी है, इससे पहले मैं आपके प्रश्न का उत्तर दूं कि सर्वोच्च न्यायालय बार एसोसिएशन का मैं महासचिव ज़रूर हूं, लेकिन बार एक स्वतंत्र बॉडी है, उसका इस राजनीतिक जो हम चर्चा कर रहे हैं उससे कोई लेना देना नहीं है। और दूसरी बात, अपर महाधिवक्ता भी अब मैं नहीं हूं, तो वो दोनों चीज़ें जो है आगे मैं उम्मीद करता हूं करेक्ट करी जाएंगी। अब मैं आपके प्रश्न का उत्तर देता हूं। पहले Sheila Dixit जी की बात कर लूं अगर आपकी अनुमति हो तो, क्योंकि आज उनको जो है अपना चेहरा घोषित किया है मुख्यमंत्री का, कांग्रेस का।
जी बोलिए बोलिए।
देखिए, Sheila Dixit जी वो व्यक्ति हैं जिनको पिछले असेंबली इलेक्शन में दिल्ली के जनता ने असेंबली सीट हरवा दी थी और वो दिल्ली की जनता का विश्वास भी नहीं जीत पाई थी। क्या जिसको जनता ने रिजेक्ट किया है दिल्ली में उसको उत्तर प्रदेश एक्सेप्ट करेगा? मैं समझता हूं बिल्कुल भी नहीं। और मैं ये अभी नहीं कहूंगा कि उन्होंने भ्रष्टाचार किया या नहीं किया, क्योंकि जांच हो रही है, लेकिन वो मुख्यमंत्री थी और उनके कार्यकाल में CWG घोटाला, BRT घोटाला, और जैसा आपने कहा आज भी समन आया हुआ है उन्हें एंटी करप्शन ब्यूरो का जो स्कैम हुआ है, तो उनकी छवि जो है उस पर दाग लगा हुआ है, भ्रष्टाचार में लिप्त है, इससे कोई इनकार नहीं कर सकता है। तीसरी बात, Sheila Dixit जी ये भूल गई हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की जनता को याद है कि उत्तर प्रदेश की जनता के लिए इन्होंने ये कहा था कि उत्तर प्रदेश की जनता आती और दिल्ली पे भार बन जाती है, जो कि संविधान के भी खिलाफ है कि संविधान स्वतंत्रता देता है नागरिकों को पूरे भारत में जाने की, लेकिन Sheila Dixit जी ने उत्तर प्रदेश की जनता को भार बताया था। अब ऐसे पराजय रथ का जो कांग्रेस चला रही है, पराजय रथ जिसका एक पहिया Sheila Dixit जी भ्रष्टाचार में लिप्त है और दूसरा पहिया इमरान मसूद बोटी बोटी सांप्रदायिक व्यक्ति, तो ये रथ कहां जाएगा? ये केवल खाई में जाएगा, गड्ढे में जाएगा और 26 सीटों की बजाय कांग्रेस 10-12 सीटों पे सिमट के रह जाएगी। एक और अहम बिंदु है, प्रियंका गांधी जी पे बड़ी चर्चा हुई आपके चैनल पे और बाकी चैनल पे, कितनी डरी हुई, कितनी विचारधारा विहीन कांग्रेस है कि वो प्रियंका गांधी को ट्रम्प कार्ड तो बुलाते हैं लेकिन आगे बढ़ के कभी चुनाव की जिम्मेदारी नहीं देते, क्योंकि वो भी सच जानते हैं कांग्रेस के पास ना उत्तर प्रदेश में संगठन है, ना विचारधारा है, और आज ये बात भी तय हो गई कि ना इनके पास कोई लीडर है, तो वो किसी को भी लाएं, मैं समझता हूं 2017 के चुनाव में इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। अब आपने श्री अखिलेश यादव जी के बारे में मुझसे प्रश्न किया था और उसका उत्तर मैं जरूर देना चाहूंगा।
श्री अखिलेश यादव जी वो व्यक्ति हैं जिनकी छवि आज भी सबसे अच्छी और स्वच्छ है। इससे कोई नहीं इस बात को कोई नहीं नकार सकता कि उन्होंने विकास किया है, जबकि केंद्र सरकार से जिसके 71 MP हैं उत्तर प्रदेश में, हमें कोई सहयोग नहीं मिलता है। अखिलेश यादव जी अगर ये बात कहते हैं कि वो लर्निंग सीएम थे, तो मैं फिर कहता हूं कि पहले दिन से जब आप कोई कुर्सी पे बैठते हैं, चाहे मुख्यमंत्री हो चाहे प्रधानमंत्री हो, आप बहुत कुछ सीखते हैं। और 4 साढ़े 4 साल में अखिलेश यादव जी की भी शख्सियत निखर के आई है, उन्होंने सीखा है।
ठीक है,
और इसी लहजे में उन्होंने जनता को कहा कि अब आप देखिए कि आगे और क्या क्या हम करेंगे। तो मैं समझता हूं ये तो उनकी सरलता दिखाता है, इसमें कोई उन्होंने गलत बात नहीं कही।
ठीक, ठीक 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 ठीक। Akhilesh Pratap Singh, ऐसे तो मुझे लगता है सवाल पूछने की जरूरत नहीं है, क्योंकि उन्होंने काफी सारी बातें कही हैं जिनका निश्चित तौर पे आप जवाब देना चाहेंगे। बस मैं एक चीज कह रहा हूं कि ट्रम्प कार्ड है आपके पास, तो कहीं इस डर से तो ट्रम्प कार्ड को बार बार निकाल के दिखाते हैं और फिर छुपा नहीं लेते कि फेंक दिया तो पता चल जाएगा इसका भी।
नहीं, मैं कुछ जवाब, देखिए अभी आप यही हमारे दोनों पार्टियों के प्रवक्ताओं से के एक तरह से भयाक्रांत से देख रहे हैं। अभी सिर्फ हमारा निर्णय हुआ है, अभी नेताओं ने काम करना नहीं शुरू किया है, लेकिन देखिए कितने दहशत में ये लोग बातें कर रहे हैं, बता रहे हैं।
रोहित जी डर लग रहा है आज, बड़ा डर लग रहा है अखिलेश जी, बड़ा डर लग रहा है, घबराहट हो रही है, बहुत घबराहट हो रही है आज।
ये दिखाता है, ये दिखाता है कि इनको अपना भविष्य दिख गया है, इनको अपने भविष्य का अंदाजा लग चुका है, क्योंकि इन्हीं लोगों ने उत्तर प्रदेश को सिर्फ एक राजनीतिक प्रयोगशाला बना के रखा है।
<laughs> इतना सहम गए हैं। <laughs> बहुत बहुत डर लग रहा है।
उत्तर प्रदेश के गौरव को इन लोगों ने मटियामेट किया है। अभी मैं सुधांशु जी की बात का जवाब दे रहा हूं।
अखिलेश जी खुद देखिए मुस्कुरा रहे, वो खुद जानते हैं उनकी बात में कोई वजन नहीं है।
देखिए इनके चेहरे कौन है, प्रदेश अध्यक्ष कौन है। मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष से नहीं शुरू कर रहा हूं, मैं राष्ट्रीय CCC BJP जो CCC है मैं उस पर नहीं जा रहा हूं, कम्युनल, क्रिमिनल और करप्ट हम यूपी से गिना रहे हैं। राष्ट्रीय अध्यक्ष पे क्या कौन कौन सी धाराएं मुकदमे हैं सबको पता है, क्या चॉइस है उनकी, जो इन्होंने अपनी पार्टी की अभी बड़ी बखान कर रहे थे, बता रहे थे, मैं एक एक करके बता रहा हूँ।
अरे Sheila Dixit जी के करप्शन के बारे में अखिलेश जी कुछ कहेंगे? CWG scam हुआ, ऑडिटर जनरल की रिपोर्ट आई, उसके बारे में कहिए।
राणा जी क्या है, राणा जी क्या है, मैं एक एक करके बोल, एक कोई एक बोल ले, या आपको बोलना हो आप बोल ले, मैं बोल लूं, कोई एक बोल ले।
बीआरटी कॉरिडोर स्कैम है। अरे भाजपा को छोड़ दीजिए, भाजपा के प्रवक्ता जवाब देंगे। आप इमरान मसूद पे जवाब दीजिए और शीला दीक्षित जी पे जवाब दीजिए।
मैं अभी बता आपका भी गिना दे रहा हूं, अभी आप पे भी बता दूंगा, आप पे भी बता दूंगा। एक मिनट, एक एक करके, ये आप ही बोलने का कहा तो मैं चुप हो सकता हूं।
अरे अपना गिनाइए, आज दिन आपका है। कभी कभी तो कांग्रेस चर्चा में रहती है, उस दिन पे भी आप दूसरी पार्टियों की बात करना चाहते हैं।
हाँ मैं गिना रहा हूं, हाँ थोड़ा सा धीरज रख लें, थोड़ा सा धीरज रख लें गौरव जी, गौरव जी थोड़ा सा धीरज रख लें, गिना रहा हूं, अपना गिना रहा हूं।
सालों सालों बाद तो कांग्रेस पे चर्चा हो रही है।
अब ये व्याकुलता बता रही है कि इस पैर के नीचे की जमीन खिसकनी तय है।
हाँ हाँ
बीजेपी, समा, सपा, भारत और भाजपा और बसपा का।
हाँ।
देखिए मैं पहले बीजेपी गिना दूं फिर आपका भी गिनाता हूं।
चलिए, बधाई आपको, एडवांस में बधाई आपको।
राणा जी क्या है, बालिया जी क्या है, और संगीत सोम जी क्या है, प्रदेश अध्यक्ष जी क्या है, डीपी यादव जी को सबसे पहले इन्होंने लिया था।
हाँ, उस पे मैं आपसे सहमत हूं कि सुरेश राणा जो है भाजपा का अगर चेहरा है तो भाजपा भी आपके साथ गड्ढे में ही जाने वाली है।
फिर उसके बाद जो बोलते थे कि कुशवाहा जी बहुत बुरे हैं, भ्रष्ट हैं, करप्ट हैं, सबसे पहले उन्होंने लिया। फिर सबसे पहले लोकतंत्र में मंत्री बनाया, देश के क्रिमिनलों को सबसे पहले कल्याण सिंह जी ने मंत्री बनाया। अब सुनिए समाजवादी पार्टी के, अब एक रजिस्टर 8 होता है थानों में, आधे से ज्यादा लोग बीजेपी में 1/3, इनके यहाँ 1.5 उन क्रिमिनल्स हैं।
हाँ, आप बताइए। नहीं, क्या आप ये मानेंगे कि नहीं मानेंगे अखिलेश जी, अगर आपने भी सहयोग मांगा दूसरी पार्टी के होने के बावजूद तो मुख्यमंत्री जी ने आपको सहयोग दिया, आपके क्षेत्र में विकास हुआ?
और प्लीज आपको बोलना तो मैं खामोश हो सकता हूं। Gaurav Bhatia जी, अगर आप खामोश हो तो आपको बोलना हो तो मैं बोलूं।
नहीं, मैं आपसे प्रश्न पूछ रहा हूं, क्या आपको मुख्यमंत्री जी ने सहयोग दिया कि नहीं दिया? मेरा प्रश्न है, मैं प्रश्न पूछ सकता हूं क्या अखिलेश जी?
देखिए मैं हमें आपको जो पूछना पूछ ले, मैं बता रहा हूं।